हेलो दोस्तों, आगे की कहानी शुरू करते हैं। चंद्रनाथ पार्ट 6। उस रात सरयू अपने कमरे में लौटकर रो पड़ी और मन ही मन बोली, मैं किसी भी तरह जहर नहीं खा सकूंगी। अकेले रहती तो शायद मर भी सकती थी, परंतु अब तो मैं अकेली भी नहीं हूँ। मैं तो माँ बनने वाली हूँ और माँ होकर अपनी ही संतान की हत्या कैसे करूँगी। यही सब सोचकर सरयू नहीं मर सकी, किंतु उसके सुख के दिन अब खत्म हो चुके हैं, इसमें भी उसे लेश मात्र संदेह नहीं रहा। आधी रात को चंद्रनाथ ने सहसा अपने स्त्री के कमरे में प्रवेश किया और सब बातें सुनकर आवेग से सरयू को छाती से लगाकर खड़ा रहा। रोंदा हुआ स्वर में वह बार बार कहने लगा, ऐसा काम कभी मत करना सरयू। परंतु इससे अधिक वह कोई और भरोसा नहीं दे पाया। अपने इस विशाल भवन में इस हतभागी के लिए थोड़ी सी जगह भी तो वह नहीं खोज पाया था, जहां सरयू अपना लज्जाहत पीला चेहरा छुपा सके। समस्त गांव में कहीं भी थोड़ी सी ममता पाने की कल्पना वह नहीं कर पाया, जिसके आश्चर्य में वह उन गर्म आंसुओं को एक कण भी पोस सके। रो पीट कर उसने सात दिन की मोहलत की भीख मांगी। भादो माह के इन आखिरी सात दिनों को पति के आश्रय में गुजार कर वह हमेशा के लिए निष्कासित होकर राह की भिखारिणी बन जाएगी। भादों के महीने में घर के कुत्ते और बिल्लियों को भी नहीं खदेड़ा जाता, गृहस्थ का पूरा होता है। इसी से सरयू का यह आवेदन स्वीकार हो गया। एक दिन उसने पति का हाथ पकड़कर कहा, अपना अभाग्य मैं खुद ही भोगूंगी, इसके लिए तुम दुखी क्यों होते हो? मेरी जैसी अभागिन को घर लाकर तुमने बहुत कुछ सहा है, अब मत सहो। मुझे विदा देकर फिर गृहस्थ बन जाओ, ताकि मेरी गृहस्थी नहीं टूट पाए। चंद्रनाथ सिर झुकाए निरुत्तर हो रहा। बुरा भला कोई जवाब नहीं खोज पाया। यही बात उसके मन में आती है कि सरयू अब बिल्कुल मुखर हो गई है, कुछ अधिक बातें करती है। इतने दिनों तक उसके मन में जो डर था अब वह नहीं रहा। दो दिन पहले भी वह मुंह छिपाकर लोगों की नज़र बचाकर इस घर में रहा करती थी। तब मामूली हवा से भी डरती थी। बाद में उसका छद्म आवरण दूर हो गया। बाद में उसका सत्य परिचय मिलता रहा। अब उसका वह डर चला गया है। इसी से अब वह निर्भय होकर बात करती है। इस जीवन में उसका जो कुछ था, उसके पति में, उसके सर्वस्व में, समाज ने मानो अदालत की डिग्री जारी करके उसे नीलाम कर लिया है। अब वह मुक्त सर्वस्वहीन सन्यासिनी है। इसी से वह पति के साथ स्वच्छंदता से बातें करती है। भाई की तरह, शिक्षक की तरह उपदेश देकर अपनी निर्भीक राय प्रकट करती है।
और उस रात को दोनों ने एक दूसरे को क्षमा कर दिया है। चंद्रनाथ ने विष खाने को कहा था, उसकी एक आत्मग्लानि से सरयू के सभी दोषों को ढक दिया है। दूसरे दिन सवेरे से ही हरकाली का टुकड़ा कागज़ लेकर, कागज़ का एक टुकड़ा लेकर अपने पति से ऊपर से नीचे तक मालूम नहीं क्या लिखवा रही थी। ब्रिज किशोर ने एक बार पूछा, यह लिखने से क्या होगा? हरकाली ने डांट कर कहा, अगर तुम्हें तनिक भी बुद्धि होती तो नहीं पूछते। एक बार मेरी बात ना मानने के कारण ऐसा हुआ और किसी बात में मेरी दिमाग तो खर्च नहीं करते हो। हरकाली जो कुछ बोली वह एक सुबोध बालक की तरह ब्रिज किशोर ने लिख लिया। खत्म होने पर स्वयं हरकाली ने उसे शुरू से अंत तक पढ़कर सिर हिलाकर कहा, ठीक हुआ है। अबोध ब्रिजकिशोर चुप रहे। दोपहर को हरकाली ने कागज़ लेकर सरयू के पास आकर कहा, बहू, इस कागज़ पर अपना नाम लिख दो। कागज़ हाथ में लेकर सरयू ने उसके मुँह की ओर देखकर कहा, क्यों मामी? जो कहती हूँ वही करो ना बहू। किसका नाम लिख दूँ, यह भी ना सुन पाऊँगी। हरकाली ने मुँह भारी करके कहा, वाह बिटिया, यह तुम्हारी ही भलाई के लिए है। तुम जब यहाँ नहीं रहोगी तब कहाँ किस तरह रहोगी, इसकी खोज खबर लेने भी हम नहीं जाएँगे। इसी से बिटिया, जिस तरह भी क्यों ना रहो, महीने के पाँच रुपया खुराकी पाओगी, यह क्या बुरा है? भला बुरा सरयू समझती थी और उस भलाई के चाहने वाली के दिल की भलाई करने की इच्छा कितनी है वह भी समझती थी। परंतु जिसकी महल की सी अट्टालिका टूटकर नदी में गिरती हो, वह कुछ ईंटें बचाने के लिए नदी से होड़ लेना नहीं चाहती। सरयू ने यही बात सोची, फिर भी एक बार उसने हरकाली के मुँह की ओर देखा। जिस नज़र से हरकाली हृदय से घृणा करती थी, आज भी वह वैसी ही थी। आँखें झुकाकर बोली, बहू। हाँ मामी, लिखे देती हूँ। सरयू ने कलम लेकर साफ साफ हस्ताक्षर कर दिए। आज अश्विन की दूज है, सरयू के जाने का दिन। सवेरे से ही काफी वर्षा हो रही थी। हरकाली चिंतित होने लगी, इस हालत में तो जाना नहीं होगा। दिन भर सरयू घर की चीज वस्तु संभालती रही। कीमती कपड़े इत्यादि एक एक करके अलमारी में बंद कर दिए। सारे गहने को लोहे के संदूक में बंद करके ताला मार दिया। इसके बाद उसने पति को बुलावा भेजा और खुद जमीन पर पड़कर बहुत रोई। घर छोड़ने का समय जितना नज़दीक आ रहा था, दर्द उतना ही बढ़ता जा रहा था। ये सात दिन जिस तरह गुजरे, आज उस तरह गुजारने की इच्छा नहीं होती थी। उसे शंका हुई कि आज आखिरी दिन कहीं धैर्य टूट ना जाए।
जाने के समय के बाद बिल्कुल भिखारिणी की तरह इधर उधर देखना होगा। आत्मसम्मान को उसने जी जान से दबा दिया था। उसी को छोड़ने की इच्छा किसी तरह भी नहीं होती थी। चंद्रनाथ के आने पर वह आँख पोंछकर उठ बैठी, बोली, आओ, आज मेरे जाने का दिन है। तब भी उसकी पलकें भीगी हुई थी। चंद्रनाथ दूसरी ओर देखता हुआ बैठ गया। सरयू ने सरयू ने पास आकर कहा, यह चाबी लो। जितने दिनों तक दूसरी शादी नहीं करोगे, उतने दिनों तक किसी और को मत देना। चंद्रनाथ ने रुदे स्वर में कहा, जहाँ है वहीं रख दो। सरयू ने हाथ से चंद्रनाथ का मुँह फेरकर कुछ हंसकर कहा, रोने की चेष्टा कर रहे हो? चंद्रनाथ के मन में हुआ कि बात बहुत बड़ी कही गई है। सरयू तभी उसकी आँखों को पोंछकर आदर से बोली, याद करो, किसी दिन कभी तुमने कोई मजाक नहीं किया। इसी से जाने के दिन आज एक दिल लगी कर दी, गुस्सा मत होना। इसके बाद बोली, जो कुछ था अलमारी में बंद रखे करके रखे जा रही हूँ, देखना मेरी कोई चीज़ नष्ट ना हो पाए। चंद्रनाथ ने सिर उठाकर देखा कि निराभरण सरयू के हाथ में कांच की चार पाँच चूड़ियों के अलावा और कुछ भी नहीं था। सरयू की यह मूर्ति देखकर उसकी दोनों आँखों में जैसे कांटे चुभ गए हों, परंतु क्या कहे वे। आज दो चार गहने जाने का प्रस्ताव करके कैसे यह देवी की इस प्रतिमूर्ति का अपमान करे। सरयू ने गले में आंचल लपेटकर प्रणाम किया और पदधूलि लेकर बोली, मेरे जाने के कारण दुख मत करो, इसमें तुम्हारा हाथ नहीं, यह मैं जानती हूँ। चंद्रनाथ अब तक सहन कर रहा था, परंतु अधिक सहन नहीं कर सका, उठकर भाग गया। शाम की पहले की ही गाड़ी स्टेशन पर पहुँच जाना था। बारिश आ रही थी। घर के वृद्ध सरकार दो एक कपड़े और गमछा आदि लेकर कोचवान की बगल में जा बैठे। शायद उन्हें सीता की याद आ गई। इसी से आँखों में आँसू भी बड़े वेग से बरस पड़े। आँखें बंद कर ली उन्होंने और मन ही मन कहा, भगवान, मैं नौकर हूँ, इसी से मेरी यह दशा हो रही है। जाते समय हरकाली के मन का भाव समझकर हरि सरयू ने उसे बुलाकर प्रणाम किया। पदधूलि लेकर बोली, मामी, एक बार बक्स देख लो। हरकाली अप्रतिभ हो गई, ना ना, रहने दो। लेकिन तब तक एक टिन का बक्स कड़कड़ाकर खुल गया और हरकाली का ध्यान उधर खिंच गया।
स्मरण करना असंभव था। तिरछी नज़र से उसने देखा, भीतर दो एक जोड़ा मामूली कपड़े, दो तीन पुस्तकें, कागज़ में लपेटी हुई दो एक तस्वीरें आदि कुछ चीज़ें थीं। सरयू ने कहा, बस यही है। हरकाली धीरे धीरे पीछे हट गई। शाम होने से पहले सरयू गाड़ी में जा बैठी। कोचवान गाड़ी हाँक कर जल्दी से फाटक के बाहर निकल गया। दो तल्ले का जंगला खोलकर मणिशंकर ने यह देखा। आज हठात उस, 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 उसके मन में आया कि यह काम शायद ठीक नहीं हुआ। थोड़ा उदास हो गया। दोस्तों, आगे की कहानी हम अगली वीडियो में सुनेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक करें। हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ कि आपको ये कहानी कैसी लग रही है। Thank you.